हो मिनिस्टर होते ग्रे मंत्री होते तो अच्छा होता अब मुझे मालूम है मैं ग्रे मंत्री जी की बात कर रहा था लेकिन छोड़िए इस बात को आगे बढ़ते हैं बढ़ाने के लिए सर इस दो किसम के वाइरिस ने तबाही मचा रखी है एक अंतराष्टी अस्तर पर एक करोना वाइरिस चल रहा है और उसकी बुनियाद हमें अभी नहीं मालूम हुई अभी रिसर्च हो रही है इतना जरूर मालूम है कि वुहान से वो शुरू हुआ था और विश में फैल रहा है और एक वाइरिस यहां चल रहा है यह ऐसा कम्यूनल वाइरिस है वो तेजी से बढ़ावा उसको मिल रहा है और इतना तो हमें मालूम है कि इसकी जड़ क्या है और कहां से आती है इस बात का तो हमें मालूम है और अब गंभीर बात ही है कि दो अगर आप मेरी तरफ देखेंगे तो अच्छा गंभीर बात यह है कि जब यह वारिस पहल रहा था तो इसका साथ कौन दे रहा था who are the collaborators of this communal virus that was being spread and that's that's a very important issue that i will wish to discuss today और ग्रे मंत्री जी यहां बैठे हुए हैं इन्होंने footage भी देखी होगी एक ऐसी footage है जहांके police कर्मी खुद camera तोड़ रहे हैं कुछ cc tv cameras तोड़ रहे हैं अब क्यों तोड़ रहे हैं यह तो सभी को मालूम है इसलिए तोड़ रहे हैं कि जो भी दंगा और फसाद कर रहे हैं उनका evidence सामने नहीं आए उनके benefit के लिए तोड़ रहे हैं निश्टित रूप से और साथ साथ में जो हिंसा हो रही थी उसका साथ पर मार रहे हैं और उसको कह रहे हैं कि तु बोल जन्मन गा जन्मन गन्गा उसके बाद उसकी मृत्ति हो गई यह सब भी हमने देखा और आपको मालूम है कि 24 फरवरी को 144 लागू हो गया और लागू होने के बाद भी पुलीस ने कुछ नहीं किया और और जब पुलीस को पूछा गया और भड़काओ जो भाशन हुए उसके बारे में भी पूछा गया कोट ने पूछा एक न्याइदीश ने पूछा कि आपको मालूम है कि ऐसे ऐसी बाशन हो रहे थे और ऐसी इमिजिस दिखाई जा रही थी तो पुलीस ने का नहीं हमें कुछ नहीं है मालूम हमने तो देखे ही नहीं सारी दुनिया को मालूम था कि दिल्ली में क्या हो रहा है और पुलीस कर्मियों को मालूम नहीं था कमिशनर और पुलीस को मालूम नहीं था मालूम नहीं ग्रियम अंतर जी को मालूम था यह नहींreek बताएंगे हमें अब एक जब लोग जखमी हो रहे थे के एक प्राइविट हस्पताल लेहांップ हस्पताल वहाँ से लोग वहाँ जा रहे थे लेकिन क्योंके वो सरकारी हस्पताल नहीं है तो पुलीस कुछ कर नहीं रही थी तो दो बज़े रात को एक नाईदीश ने सिटिंग की कि आप इतना तो कर दीजिए उसके बाद कहीं उनको वहां से जाने दिया सहूलियत मिली और वो एक कर्मेंट हस्पताल ले गए अब इस बात का तो हमें मालूम है कि दिल्ली में जब जो जितने पुलीस कर्मियां वो लगबक 87, 87,000 हैं इतने कर्मियों के होते हुए भी दंगे रुक नहीं पाए और मुझे तो ताजूब है कि ग्रेय मंतरी जी ने एक P.I.B. के रिलीस हुई थी पांच बज़े शाम को 25 फरवरी को और उसमें कहा गया कि professionally हमें ये जानकारी मिली है कि ये जो सारी जा हाथसा हुआ है वे spontaneous है spontaneous है ये P.I.B. की रिलीस है मैं आपको पढ़ा के पढ़ भी सकता हूं सदन में और कल ग्रेय मंतरी जी ने लोकसाबाएं कहा कि नहीं नहीं ये तो साजिश थी ये तो conspiracy थी तो 25 फरवरी को तो spontaneous था और कल लोकसाबाएं conspiracy हो गई य अब कहरा जा रहा है कि लोग उत्तर प्रदेश से आए तो इतना तो साफ जाहिर है कि पुलीस जो हिंसा करवा रहे थे कर रहे थे उनका साफ दे रही थे और उसका नतीज़ा क्या हुआ कैसे कैसे लोग बेकसूर लोग मारे गए जिनका कोई दंगो फजादों से लेना देना नहीं एच पचासी साल का बुड़ा उसको तीसरे फ्लोर पे जाकर उसको जला दिया गया पचासी साल का बुड़ा उसको क्या लेना देना है दंगों से एक 22 साल का लड़का वो सुबह जा रहा था दो लोगों के साथ और ये फरवरी 26 की बात है जब ग्रेमंतरी जी ने कहा कि 26 फरवरी को कुछ नहीं हुआ तो मैं 26 फरवी का भी वाक्या बता रहा हूं तो वो मोटर साइकल के साथ दो और लोगों के साथ जा रहा था और करावल नगर में तो वहां रुका गया उसको बोला कि तुम बताओ कौन हो तुमारा रिलिजन क्या है तो चुप रहा पिर उसके कपड़े उतारे गए पिर उसक अबने गुरुगराम ने एक सुपरिंटेंडनेंट की पुलीस कर्मियों की बैठक में कहा कि कानून तो पारलेमेंट बनाती है यह उनका करतव्य है और लागू करना पुलीस का करतव्य है और जहां पुलीस उसको लागू नहीं करती तो लोग तंतर पे एक धब्बा है रे इसनल सेक्यूरिटी एडवाइजर ने कहा शायद ग्रह मंतरी की तरफ शायद उसका शायद आपके बारे में कुछ कह रहे थे हो सकता है मुझे नहीं मालो एक मुहमद अख्तर को उसका सारा घर जला दिया गया और एक सबसे दर्दनाक जो कहानी है वो एक बुड़े की है ज प्यार उपाई पर बैठा हुआ था और उसको दंगाई उसके पास आए और उसको मारा तो उठा इसको दुबारा मारा तीसरी बार उठा दुबारा मारा फिर उसको बाहर निकाल दिया गया और उसको जुला दिया गया और जलने के बाद केवल उसकी एक टांग बची थी त उसका जो खावन्थ था उस बिचारे के आंखों पे ऐसे गिर गया था वो पेचान भी ने पाया उसका सुनता रहा कि क्या हो रहा है और जब हस्पताल में लोग गए तो उन्हों ने का पुलिस ने का कि अब नाइये डॉक्तर ने का किसकी लाश आप कैसे के सकते हो कि आपका बाप है तो बोला, इस इस लैग में न, उसका एक गाव था, तो बेटे, साने लॉण गाव भी खातर रहा के कहा, हाँ, यह मेरा ही, ये तो दिली में हो रहा था, घ्умंत पूली जी, आप क्या कर रहे थे आप क्या कर रहे थे वो लोग आज कह रहे हैं जो पीडित हैं वो कह रहे हैं कि किसका सहारा नूँ कानून तो हत्यार बन गया है किसका सहारा नूँ कानून तो हत्यार बन गया है अब तो शहर में बेकसूर भी गुनेगार बन गया है शेहर में बेकुसूर भी गुनेगार बन गया है चल रहा था बेफिक्र होकर घर की सड़क पे मैं उसी सड़क पे हिंसा एक तिवहार बन गया यह है असलियत दिल्ली के जहां कभी दंगे नहीं होते थे और ताजू की बात ग्रे मंतरी जी यह है ताजू की बात ग्रे मंतरी जी यह है ताजू की बात यह है कि नौर्थ इस्ट में नौर्थ इस्ट में नौर्थ इस्ट की टोटल जो अबादी है वो लगबग बाइस लाख है बाइस लाख अबादी है दोजार ग्यारा के सेंसस की कर रहा हूं उसमें 68% हिंदू molar 29% मुसलिम्स और जो मेरे पास आंकड़े हैं लगबग 53 लोगों की मौत हुई है उसके 44 तो मेरे पास आंकड़े हैं उन्हें में 32 जोग एक कम्यूटी को बेलॉंग करते हैं और 12 लोग डूसे क्यों हो रहा था वाइरिस की वज़े से हो रहा था किसी और वज़े से नहीं हो रहा था और फिर ये वाइरिस फिलाया किसने ये वाइरिस उन्हीं लोगों ने फिलाया जो भाशन दे रहे थे भड़काओ भाशन दे रहे थे मैं पूछना चाहता हूँ मैं पूछना चाहता हूं ग्रेह मंतरी जी से के जो भाशन दे रहे थे उनके उपर राज तक F.I.R. क्यों नहीं हो रहे है ग्रेह मंतरी जी को मालूम होगा के Tag 8, under Article 1502-AI happiness 6P.A. हूँटika 6P.A. शूछना प्रेह हूगा का लूछना ट राजविस वॉजड़कु चॉछना थेंस सम्सेके लाजसें इन का भूछना। मुदमगे लूदि़ा क लुच से के लूघंट का दिर चाू glance Wirוגanमा से विकि जियं हूवे स्विबकू presentation or otherwise, promotes or attempts to promote on grounds of religion, race, place of birth, residence, language, caste or community or any other ground whatsoever, disharmony of feelings of enmity, hatred or ill-pill between different religions, racial language or religious groups, उसको तीन साल के सदा हो सकती है। और ये तो cognitive offense है, जो कहरा है कि देश के गदारों को और जनता कह रही है, मैं कुछ बात नहीं कहना चाता, वे तो cognizable offense है, इसमें F.I.R. की देरी क्यों? उन लोगों के खिलाफ F.I.R. क्यों नहीं आपने दर्च की? और जब नयाई दीश ने पूछा, तो आपके एक सुलिस्टे जेनरल साहब नहीं कहा कि उसका वक्त अभी नहीं आया. It is not an opportune time to file an F.I.R. कोई F.I.R. कभी opportune time होता है, जरा हमें भी बता दीजिए, हम भी थोड़ा law law सीख लें. The moment a cognizable offense is committed and F.I.R. has to be lodged. This is a license to kill. That is what was happening in Delhi. and the home minister must tell us कि F.I.R. आज तक lodge क्यों नहीं हुई? एक आपका सदस्य कहने लगा कि अगर शहीन बा के लोगों जब ये बाद में क्या होगा कि यहीं लोग आपकी हत्या करेंगे, बलतकार करेंगे, आपको मार देंगे, ये तो cognizable offense है, under 153A, तो आपने उनके खिलाफ F.I.R. क्योंके आपके पार्टी के लोग हैं वो, इसलिए नहीं कर रहा है आप, हर्श मंदर के साथ तो F.I.R. हो गई, लिकिन जिन लोगों ने ऐसे बयान दिये, उनके खिलाफ आज तक इन फायर नहीं हुई, और एक आपका पार्टी के शक्स है, वो कहता है कि जाफराबाद के नीचे जो मेट्रो के नीचे जो लोग बैठे हुए हैं, चांद बाग में जो बैठे हुए हैं, अगर वो तीन द आप कर सकते हो, लेकिन नहीं, आप करोगे नहीं, क्यूंकि ये वाइरस फिलाना चाहते हैं, और मैं आपको एक बात बता दूँ, ठीक है हम तो रहेंगे या नहीं रहेंगे, अगर ये वाइरस युवा लोग के मन में बैठ गया ना, तो नो आप रहोगे नो हम रहेंगे, और नो लोकतंत रहेंगा, लिख लो इस बात को, हमने कई बार कई जगा इस बात को देखा है, जो फसाद होते हैं, और ताज्यूप की बात ही है, कि एक हमारे कश्मीर में, उमर उब्दुल्ला को हिरासत में कर लिए, क्यों किया, कि अगर उनको रहा किया जाएगा, तो शा पायद दंगे फसाद हो, तो उनको एक सो साथ के अंदर उनको छे मीने के लिए हिरासत में रखा, उमर अब्दुल्ला को रखा, महबुबा को रखा, फारुक साहब को रखा, क्योंकि हो सकता है, कि अगर उनको रहा किया जाए, और अगर कोई बयाम दे दें, तो दंगे हो स तो उन्होंने तो को बयान नहीं दे थे, उनको हिरासत में कर लिया, यहां तो बयान देने वालों को आपनी एफाया नहीं की, आपकी सोच क्या है, आपके मन में अंतर क्या है, आपकी विडम बना क्या है, मैं नहीं जानता, लेकिन इतना जरूर है, कि आप तो एक लौपु हैं सरदार पटेल की जगा पे बैठे हुए हैं ग्रैमंत्री जी कुछ तो ख्याल की तरही है अपने सरदार का उन्होंने कभी नहीं चाह होगा कि इस तरह से लोगों की हत्या और मासुम लोगों की हत्या हो सर गजब की बात ही है के ग्रैमंत्री जी आप तो खेट बहुत बिजी थे क्योंके ट्रम्प साप आ रहे थे and while the celebrations of Trump were being choreographed and were shown on TV channels on half the screen on the other screen the choreographed violence was being shown both were choreographed and where were you because he was busy in Ahmedabad आप तो यहां भी पहुँच गए थे आपने तो कोई बयान नहीं दिया आपने तो जनता को देश की जनता को संबोदित नहीं किया आप इतना तो कह देते कि जो ऐसे दंगों फसाद में कोई हिस्सा लेगा उसका हम कड़ी से कड़ी हमें होने नहीं देंगे लेकिन असलियत तो यह है कि पोलीस कर्मी अपने आप यह नहीं कर सकते थे कहीं ना कहीं से तो जनको इशारा मिला होगा ना क्या आप करो हम उस तरफ धियान नहीं रखेंगे मालूम है हमें भी मालूम है आपको भी मालूम है लेकिन आप कहोगे के नहीं नहीं कॉंगरिस के टाइम में बड़े दंगे फिदात मुझे मालूम है आप जवाब क्या देने वाले हैं आप बात इतिहास की करोगे कॉंगरिस की करोगे आप दिल्ली के धंगों की बात नहीं करोगे और मैं आपको ये भी आज़ आजवासन देना चाहता हूँ मुझे मालूम है क्या हने वले आपने S.I.T. तो बिठा दी आपने S.I.T. तो बिठा दी लेकिन पीडित लोग को अक्यूस्ट बनाया जाएगा और जिन्होंने फसाद किया उनको प्रोटेक्शन दी जाएगे हमने कई बार ऐसी बात देखी कई बार हमने देखी है बात ग्रे मंतरी जी ग्रे मंतरी जी आपको ये भी मालूम हाक है वहाँ एक नर्सिंग होम है काल्ड मोहन नर्सिंग होम मोहन नर्सिंग होम में लोग छट पे चड़ गए और तीन बजे मोहन नर्सिंग रोंग का मालिक कहता है कि हमें बाहर जाना पड़ा क्योंकि दंगे फसादी उपर आ गए थे और छट पे चड़ गए और छट पे वो मास्क्स हेलमेट लगाई हुए थे ताकि उनको कोई पहचान नहीं पाए और वो राइफल से गोली चला रहा था नीचे अब ये इमिज तो आपके पास है आपने किसको पकड़ा जो आप टेक्नॉलिजी की इमिजिरी की बात करते हैं तो आपने उसको पकड़ा वो जो साथी थे वहां बैटे हुए थे उनको पकड़ा आपने मोहन नर्सिंग्नों के मालिक से पूछा कि तुमने एफ आई आर की के मेरे यहां दंगाई आ गए है आप कुछ करिए आपने कोई कारवाई की नहीं की और करेंगे भी नहीं आप और यह जो लोग आ रहे थे क्या कर रहे थे यह जो उजवला स्कीम है ना आपकी उसके द्वारा जो सिलिंडर मिल रहे थे ना वो घरों में फैंक रहे थे जला रहे थे यह उप लबदी है पेट्रल पंप पेट्रल बोतलों में डाल के जला रहे थे और पहले पहले लोगों को ड़रा के भगा रहे थे भगा रहे थे फिर उसी जगा उसी घर में लूट रहे थे लूटने के बाद जला रहे थे और ये दिली में हो रहा था और परदान मंतरी सतर गंटे के लिए चुप थे यह क्यों हुआ? किस लिए हुआ? क्यों आप बर्बाद कर रहे हैं इस देश की समविधान को? आपको मैं एक छोटी सी बात शायद अच्छा लगेगा आपको के हमारे directive principles में एक लिखित है fundamental duties उसमें लिखा गया है 51A to promote harmony and the spirit of common brotherhood यह एक fundamental duty है citizen के तो यह हो रहा था, they were spreading brotherhood, embracing communal harmony अबी तो चार गंटे का discussion हो गया ना, so I can... मैं रिवाइज कर दिया गया है वसलिए समय को रिवाइज कर दिया ना, पांच मिनिट मैं और बोल सकता हूँ, अभी तो मुझे हुए है नहीं पिर आननी शर्मा जी बोलेंगे उनका समय जाएगा तब जा ना मुझे बोलने है to value and preserve the rich heritage of our composite culture that's that's the fundamental duty and the beauty of it is that there is a provision in the constitution article 48 जिसमें लिखा है के गाय की हत्या नहीं होनी चाहिए गाय को protect करना चाहिए सही बात है लेकिन आप गाय की protection के लिए तो कुछ भी कर सकते हो मानव की protection के लिए नहीं कर सकते है क्या हम एक और article लाना पड़ेगा directive principles of state policy में क्या गाय की protection is more important than the protection of human beings and human lives आपने कभी इस बात के बारे में सोचा बहुत दुख की बात है और हुआ ये है कि there is a massive internal displacement लोग घरबार छोड़के चले गए घरबार छोड़के चले गए और मैं असलियत ये है कि जो साथ या आठ या आपने कहा के बारा पूली स्टेशन है आप ये सदन को बताईए कि कितनी अफायरें दरज होई इस बीच क्योंकि अब तो 12 मार्च हो गया है और आखरी दंगा मेरे कहल 29 फरवरी को हुआ इस बीच कितनी अफायरें दरज होई मेरे पास एक जानकारिया मैं आपको देना चाहता हूँ और ये बड़ा ताजूप की बात है कि अगर कोई एफायर दरज करता है और ये मेरे पास एक एफायर नंबर 80 है और अगर दूसरा आदमी आकर कहता है कि साब मेरी एफायर दरज करो क्योंकि मुझे तो मालूम था कि इसने मुझे मारा तो वो उसकी एफायर दरज नहीं करता वो उसकी पर्ची साथ में 80 में लगा देता मेरे पास ऐसे at least 10 example है जहां लोग F.I.R. दर्ज करवाना चाहते हैं उनको मालूम है किसने दंगा किया उनको मालूम है किसने फ़साद किया उसकी F.I.R. दर्जे नहीं होती आप प्लीज मत होने दीजिए ये क्योंकि आप तो कहते हैं सबका विश्वास सबका साथ और कहीं ऐसा नहों कि वो सबसा विश्वास आप जो चाहते हैं आप ही पर विश्वास उठ जाए हम नहीं चाहते हैं हमारी सरकार है वो विश्वास हम चाहते हैं कि बरकरार है अरंजी का समझ जा रहा है मैं नहीं जाना एक में एक में खुछ भी कर ले उसाब तो भी रहेगा तो मैं आपको इतना ही कहना चाहता हूं मैं गंबीर है उसमे बढ़ाना चाहिए आपने जो बाला कोट पे सर्जिकल स्ट्राइक की वो सही किया लेकिन अपने लोगों पर उपर क्यों सर्जिकल स्ट्राइक करते हो भाई साब हमें तो छोड़ दो देश की जंता को तो छोड़ दो और यह जो लोग उतरपर देश से आ तोड़ रहे थे CCTV सब तोड़ रहे थे ताकि किसी को पता नहीं चले तो उनको उनको तो उनकी उनको तो बोलो यार मत सर्जिकल स्ट्राइक को अपनी जंता को के उपर चोड़ दो ये मैं आखरी मैं आपसे मिंती करना चाहता हूँ कि ये देश एक महान देश है एक सम्विदान भी एक महान सम्विदान है और हम इकठा हाथ मिला कर चलेंगे ना तो कुछ ना कुछ हम पाएंगे लेकिन असलियत तो ये है असलियत तो ये है कि हम इकठा नहीं चल रहे और मैं अपने साथियों को भी इलतिजा करना चाहता हूँ कि आप भूल जाए अपने घर की कंफर्ट को हम भूल जाए बूलना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत बड़ी बड़ा संगर्श हमें करना पड़ेगा क्योंकि जो वाइरस आप फिला रहे हो उसके दवाई हम ही है हसने की बात नहीं है देखिए बाबा आप करते जाएए बाबा आपको एक बात बताओं बिन खौफ के बिन खौफ के जब मैं चलने लगा हवा का रुख भी बदलने लगा चलिए शुक्रिया वह रुख बदलेगा और मैं अपने सहीयोगी दलों से कहना चाहता हूं हम वह रुख बदल के रहेगे और हम आपको इस देश को तोड़ने नहीं देंगे बहुत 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 बहुत